फाइनली गूगल अब सर्प्राइज पर सर्प्राइज देने में लग गया है और ये सर्प्राइज ऐसे होने वाले है जिन को आपने कभी expect भी नहीं किया होगा तो पिक्सल 6 का तो आपको पता ही होगा लेकिन पिक्सल 7 का teaser भी लांच कर दिया गया है और अगले साल के लिए क कि यह सब इंडिया में आने वाला है अब वीडियो का जल्दी से लाइक कर दो और चैनल पर नए हो तो सबस्क्राइब भी कर लो सबसे पहले बात करें Android 13 की जो ऑफिशिली अनाउंस किया गया है जो Android 12 में minor changes के साथ कुछ additional features and customization साथ में लेकर आता है सबसे इंपोटेंट मैं यूचू Android 13 में mandatory होगा उसमें कुछ features एड़ किया गया है यहां पर आपको media control system में चेंज किया गया है और अगर आप किसी पर्टिकुलर एप्स को हिंदी या फिर अपनी regional language में चलाना चाहते हो तो वह भी आप कर सकते हो जबकि आप सेम टाइम पर overall phone की जो language है उसे भी अलग से सेट कर पाओगे और एक बूत इंट्रेस्टिंग फीचर जो आर्चेस Android में होता है मतलब कि बिना SMS reply करें आप चैट कर सकते हो इसमें आपको दूसरी किसी एप की तरह रेजिस्टर भी नहीं करना पड़ता बलकि इससे आप time-to-end inscription के साथ मिलता है जो इसे secure and fast बना देता है यहां आपके wallet को भी secure किया जाएगा ताकि आप अपने digital certificate and documents एक जगा पर सेप रख पाओगे यह डिजी लोकर ही जैसा है बस नयाम Google wallet बना दिया गया है Android 13 में आपको emergency SOS alert, earthquake alert और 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 भी सारे emergency exits देगने को मिल जाएंगे privacy life का एक ऐसा part बनता जा रहा है जो सभी को consider करना चाहिए और consider कर भी रहे हैं इसलिए Android 13 में apps आपसे पूछ कर ही आपको notification send करेंगे और apps का आपको किसी particular videos यह photos का access देना पड़ेगा पूरी gallery का access उन्हें नहीं मिलेगा अब apps आपसे क्या data ले रहे हैं और कितना data ले रहे हैं तो कुछ नहीं पता होता था लेकिन अब से आपकी setting में dedicated feature मिलने लगेगा जिसे आप पता लगा पाओगे कि किस app ने आपसे कितना और कौन सा data लिया है permission के साथ क्या और क्यों data ले रहे हैं इसका पता भी आप कर पाओगे Android 13 का beta version भी Google ने release कर दिया है जो कुछ ही phones के लिए compatible होने वाला है जिस पर भी वीडियो आपको बहुत जल्दी मिलेगी तो subscribe कर सकते हो और यही नहीं pad के लिए भी beta version release कर दिया गया है जो आपको Xiaomi pad 5 में देखने को मिल रहा है जिसमें matter you design के साथ tabs के लिए apps को और optimize कर दिया गया है ताकि सभी tabs related apps को आप easily run कर पाओगे beta version को specity ऐसे design किया गया है ताकि tabs में smooth तरीके से चलाया जा सके जिसे आप demo galaxy s8 alpha में भी देख सकते हो अब tabs को और foldable phones को smooth experience देने के लिए android 13 को इस type से design किया गया है कि इसमें lags आपको बहुत कम से कम देखने को मिले लेकिन अगर stable version आएगा तो एक backstack experience आपको android tabs में देखने seamless synchronization आपको provide किया जा सके और आपको अपने काम करते हुए बीच में न रुकना पड़े जिस टाइप से apple products में sync होता है वैसे compatibility Google Android में लाना चाहती है अभी Google अपना tab नहीं ला रही है वो इसलिए क्योंकि अगले साल तक developers apps को optimize कर देंगे android 13 and tab से sync होने के लिए इसलिए Google ने अ आपको यहां पर मिलेगी लेकिन image sensor यहां पर वही 12 MP का सुरू से जो आ रहा है वही यूज किया क्या है यूज से pricing की अगर बात करें तो यहां पर 449 डॉलर्स रखी गई है और Google around India की अगर बात करें तो 40,000 में देखने को यह मिल सकता है जो September तक आपको phone देख सकता है Google ने इंडिया मिलाने की date announce की है जो बाद में बदल भी सकती है लेकिन इस pricing में ऐसा क्या आने वाला है इस phone में जो आपने आपको और company से अलग कैसे show कर पाएगा क्योंकि 12 MP पुराना sensor है चोटी battery और Pixel phones के bugs और और भी बहुत कुछ इन सब से यह phone आगे कैसे निकल पाएगा अब इंडिया में Pixel 6 से इसलिए लाया गया था क्योंकि high pricing होने पर specs उतनी अच्छी नहीं थी 6 में और वो अब पूरी कर दी गई है साथ ही Pixel 7 भी यहां पर आपको officially tease किया गया है जिसमें 6 की तरह aluminum की camera बार देखने को मिलती है जो metallic glass में मिलेगा और max tensor chip यहां पर भी देखने को मि लेगी जो दो variant में आपको मिलने वाला है साथ ही यहां पर मुझे best जो लगी वह pixel जिसे आप Google Android में integrated होने की कोशिज कर रहा है वहीं से Android का future ecosystem आप expect कर सकते हो जिसको पूरे pixel birds से किया जाएगा लेकिन अभी confirm नहीं है कि यह birds इंडिया में आएंगे या नहीं Google ने Indian fans को लोड़ कर कहीं और ना जाए और आप इन में से कौन सी चीज लेना पसंद करोगे हमें कमेंट करके जरूर बताए आपके सामने एक बड़ा सा रैड बटन है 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 तुमा दिया आगे बोलो इंड, गाओे ईसाध करके समय से करदेश है है